Hi guys, this is Babeeta and welcome back to my channel the divine light of tarot. Guys, आज का जो वीडियो है उसका टॉपिक आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा कि हम किस टॉपिक को लेकर आज रीडिंग करने वाले हैं। आज का जो टॉपिक है वो ये है कि आप लोगों की Ankhon mein kyun khatakte हो, ये हम इस रीडिंग के थ्रू देखने वाले हैं। और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। तो अब हम देखेंगे कि आप लोगों की Ankhon mein kyun khatakte हो, क्या वजह है जो आप लोगों की Ankhon mein khatakte हो, ये हम इस रीडिंग के थ्रू देखने वाले हैं, है ना। आप क्यों लोगों की Ankhon mein khatakte हो, क्या वजह है उसकी, आप क्यों लोगों की Ankhon mein khatakte हो। जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं या गलती से भी किसी ने अगर इस वीडियो को स्क्रॉल कर लिया है या गलती से देख लिया है तो ये रीडिंग उनके साथ रिजोनेट कर सकती है, है ना। टेम्परेंस, तो आपकी जो राशि है वो धनु हो सकती है। Eight of cups, ace of pentacles. आप क्यों लोगों की Ankhon mein khatakte हो। Page of swords, two of cups. आप लोगों की Ankhon mein kyun khatakte हो, क्या वजह है। तो यहाँ पर जो कार्ड आया है page of wands, lovers, seven of wands. आप लोगों की Ankhon mein kyun khatakte हो। तो यहाँ पर आया है ace of cups, nine of pentacles and the emperor, and bottom of the deck आया है the tower. आप लोगों की Ankhon mein kyun khatakte हो, बहुत सारे कार्ड आ गए हैं। आप लोगों की Ankhon mein kyun khatakte हो, आप लोगों की Ankhon mein kyun khatakte हो। ये वाले जो कार्ड्स हैं ना, ये फॉल नहीं होते, इसलिए इसको निकालना पड़ता है मोमेंट टू मोमेंट, खुद से फॉल नहीं होते। We are the world, change, आइसोलेशन, पहले भी ये कार्ड आ रहा था। Dream, one more card, reveal. देखिए सेम कार्ड आया है। Bottom of the deck master. तो बात करते हैं सबसे पहले आपकी राशियों की। तो आपकी राशि जो है एरीज हो सकती है, मीन्स मेष राशि हो सकती है, आपकी मिथुन हो सकती है, धनु हो सकती है और पेंटिकल्स एनर्जी है यहाँ पर, है ना। तो आपकी राशि टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन हो सकती है, कर्क, वृश्चिक, मीन हो सकती है। आपकी डेट ऑफ बर्थ का मंथ जो है वो अगस्त हो सकता है और जनवरी हो सकता है, फरवरी हो सकता है, जून हो सकता है, जुलाई हो सकता है, सितंबर हो सकता है और अप्रैल हो सकता है। अब बात करते हैं आपकी ओवरऑल एनर्जी की। देखिए लोग, लोगों की Ankhon में इंसान क्यों खटकता है? जब वो कोई बात स्पष्ट बोल देता है, जब वो कोई बात स्ट्रेट फॉरवर्ड, बिना निडर के, बिना किसी डर के एकदम, अ, जो है किसी बात को बोल देना और अपनी बात को रखने का साहस रखना किसी के भी सामने, इस तरह के जो लोग होते हैं। तो यहाँ पर जो ओवरऑल एनर्जी आई है, टॉवर की एनर्जी आई है, मीन्स मार्स की एनर्जी। और मार्स की एनर्जी वाले लोग क्या होते हैं? बहुत साहसी होते हैं, बहुत एक्टिव होते हैं, बहुत अग्रेसिव भी होते हैं और निडर होते हैं, डरते नहीं हैं किसी से। जो कहना है सो कहना है, मन में कुछ भी नहीं रखते, मुंह पर बोल देने वाला साहस है ना। और गलत बात के लिए लड़ने के लिए तैयार हो जाते हैं, गलत बात सहन नहीं कर पाते मार्स, अ, वाले लोग, जिनका मार्स बहुत स्ट्रांग होता है, या हम कुंडली में अगर बात करें तो मांगलिक, है ना। और मांगलिक लोगों में एनर्जी बहुत ज़्यादा होती है, जो काम करने की जो क्षमता होती है नॉर्मल इंसान से बहुत ज़्यादा। इसीलिए उनकी जो शादी है, है ना, मांगलिक लड़के से ही कराई जाती है, क्योंकि एक सुस्त और एक चुस्त, वो वाली बात। इसीलिए मांगलिक इंसान के लिए मांगलिक ही लड़का देखा जाता है, उनकी कंपैटिबिलिटी भी अच्छी रहती है। और इन लोगों के काम करने की क्षमता नॉर्मल इंसान से ज़्यादा होती है, बहुत स्पीडी काम करते हैं, बहुत फास्ट काम करते हैं।
और कहने को अगर कहा जाए तो लोग मांगलिक लोगों से बहुत परहेज करते हैं, या मांगलिक को कहा जाए तो एक हवा जैसा बना रखा है एक, है ना। लेकिन मांगलिक जो लोग होते हैं बहुत दिल के साफ होते हैं, बहुत अच्छे लोग होते हैं कहा जाए तो। और ये जिस घर में जाते हैं या जिस घर में ये पैदा होते हैं उस परिवार को, उस घर को बढ़ा देते हैं, या जिस घर में शादी होकर जाते हैं उस घर को कहते हैं कि सम-, सुख समृद्धि की ओर लेकर जाते हैं। तो, तो लोग जो है इस कारण से भी जो है आपको पसंद नहीं करते हैं। तो टेम्परेंस का कार्ड आया यहाँ पर। टेम्परेंस का कार्ड यहाँ पर ये बता रहा है कि अगर किसी चीज़ में आपको बैलेंस दिखाई नहीं देता, किसी चीज़ में आपको हारमोनी, अ, नहीं, अ, दिखती, तो आप उन चीज़ों का विरोध करते हो, उन चीज़ों को आप पसंद नहीं करते और उनके लिए आवाज़ उठाते हो, बोल देते हो स्पष्ट। इस कारण से भी आप लोगों के आंखों में खटकने लगते हो। एट ऑफ कप्स का कार्ड है। जो चीज़ें आपको पसंद नहीं आती, जो चीज़ें आपको लगता है कि कोई भी लोग, कोई भी सिचुएशन जो आपको पसंद नहीं आ रही है, तो आप उस सिचुएशन से मूव ऑन करना पसंद करते हो, आप उस सिचुएशन से बाहर आना पसंद करते हो और वहाँ से वॉक अवे करते हो, मूव ऑन करते हो। इस कारण से भी जो है लोगों की आंखों में आप खटकने लगते हो। एस ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। आप हमेशा जो है जीवन में आगे बढ़ने की कोशिश करते हो, स्टेबल बिगिनिंग करने की शुरुआत करते हो। आपको फाइनेंशियल सिक्योरिटी बहुत पसंद है, इस कारण से आप हो सकता है हमेशा यही सोचते हो कि जीवन में आगे कैसे बढ़े, जीवन में ग्रो कैसे हो, जीवन में प्रॉस्पेरिटी कैसे आए। और इसी कारण से लोग जो है आपको ये सोचते हैं कि आप सिर्फ पैसे पैसे के बारे में सोचते हो। अब पैसे के बारे में तो इंसान को सोचना ही पड़ेगा, क्योंकि हर चीज़ में तो इंसान के पैसा लगता है। चाहे जन्म की बात करें, चाहे मृत्यु की बात करें, किसी भी काम, पानी भी अगर आपको पीना है, अगर आप कहीं बाहर जाते हो तो उसके लिए भी आपको पैसा खर्चा करना पड़ता है। तो पैसे के लिए तो इंसान सोचेगा ही। पेज ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है। आप थोड़ा सा तीखा बोल जाते हो, आप तुरंत जवाब दे देते हो, क्योंकि, अ, मन में कुछ नहीं है आपके, आपके बस ऊपर जो है बिल्कुल कहते हैं कि जो बोलना है वो ऊपर बोलना है, मन में कुछ नहीं रखना। तो इस तरह का जिसका भी बिहेवियर होता है, जिसका, जिसका भी नेचर होता है, तो वो लोग जो है लोगों की आंखों में खटकने लगते हैं। टू ऑफ कप्स का कार्ड है, है ना।
आपकी कंपेटिबिलिटी, आपकी जो कह सकते हैं आपका जो घनिष्ठता जो है उसी इंसान से आपकी तालमेल आपका बैठता है जिसकी एनर्जी आपके जैसी हो। जो आपके जैसा होगा उसी के साथ आपका तालमेल, तालमेल बैठेगा और उसी के साथ आपकी पटेगी, है ना। तो इस कारण से जो है ज़्यादातर लोग, लोगों की Ankhon में आप खटकने लगते हो, क्योंकि जो आपकी एनर्जी का नहीं है, जो आपकी फ्रीक्वेंसी का नहीं है, तो वो आपको नापसंद ही करेगा। द एम्परर का कार्ड है। आप ऊपर से हो सकता है लोगों को हार्श दिखते हो, आपका जो बोलने का तरीका है, आवाज़ जो है वो थोड़ी सी ऐसी है कि डोमिनेटिंग हो सकती है। तो इस कारण से लोग जो है आपको ऐसा समझते हैं कि आप बहुत एरोगेंट हो, बट एक्चुअल में ऐसा है नहीं। आपका जो हृदय है, आपका जो मन है बहुत सॉफ्ट है, है ना, बहुत जल्दी पिघल जाते हो। आप ऊपर से कड़क दिखते हो लेकिन अंदर से आप बहुत नरम हो। जिस तरह से नारियल होता है ना, नारियल ऊपर से तो बहुत हार्ड दिखाई देता है लेकिन अंदर बहुत नरम होता है, है ना, सॉफ्ट होता है। तो इसी तरह से आप लोग जो हो वो इस तरह से हो, आप ऊपर से बहुत हार्श दिखते हो, बहुत कठोर दिखते हो, बट अंदर से ऐसे नहीं हो। यहाँ पर नाइन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। इसी कारण से कई बार आप अकेले रह जाते हो, क्योंकि स्पष्ट बोलने वाला और सत्य बोलने वाला इंसान हमेशा जो है अकेला पड़ जाता है, क्योंकि वो सत्य बोल देता है, उसको चापलूसी करनी नहीं आती, उसको बटरिंग करनी नहीं आती, है ना, लोगों की हाँ में हाँ मिलाना नहीं आती, गलत बात पे विरोध कर देता है। तो इस कारण से जो है आप लोगों की Ankhon में खटकने लगते हो। एस ऑफ कप्स का कार्ड है। आप बहुत इमोशनल हो सकते हो, आप बहुत सेंसिटिव हो सकते हो, क्योंकि इमोशनल इंसान जो होता है ना उसको बहुत जल्दी बुरा लग जाता है छोटी-छोटी बातों में, जो सेंसिटिव होता है। और ऊपर से मार्स की एनर्जी, तो अगर बुरा लगा है तो तुरंत बोल दिया आपने, तो इस कारण से लोग जो है आपको पसंद नहीं करते हैं, है ना, आप एकदम स्पष्ट बोल देते हो। सेवन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है। हमेशा अपने लिए फाइट करते हो, हमेशा अपने आप को सही साबित करने की कोशिश करते हो, लेकिन फिर भी लोग आपको समझ नहीं पाते हैं, फिर भी लोग आपको नहीं जान पाते हैं। यहाँ पर लवर्स का कार्ड है, एक स्पिरिचुअल कनेक्शन आपके साथ नहीं बिठा पाते हैं और इसी कारण से जो है लोग जो है आपको गलत समझते हैं। पेज ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है। आप बहुत एंथुसियास्टिक हो, है ना, आप बहुत पैशनेट हो, मीन्स आपका हो सकता है कम्युनिकेशन स्किल भी बहुत अच्छा हो, है ना।
साथ साथ रीबेल का, द रीबेल का कार्ड है, मीन्स विरोध करने लगते हो। आपको जहाँ चीज़ें गलत दिखती हैं आप तुरंत उसका विरोध करते हो, आप गलत चीज़ें बर्दाश्त नहीं करते हो, है ना। इस कारण से जो है लोग आपको पसंद नहीं करते और उनकी आंखों में आप खटकने लगते हो। आइसोलेशन का कार्ड, इसी कारण से अकेले पड़ जाते हो, अकेले रह जाते हो। कई बार आपको ऐसा लगता होगा बहुत अकेलापन, बहुत लोनली फील, अ, अ, होता होगा। बट क्या होता है ना कि एक इंसान की प्रकृति होती है, एक इंसान का नेचर होता है, वो उसे ईश्वर नहीं बनाया है, वो प्रकृति उसको अपने माँ-बाप से मिली है। उसको जन्म समय में जो नक्षत्र थे, जो उसका पालन पोषण जिस अवस्था में हुआ है, उससे भी उसको ये गुण मिल जाते हैं, तो इसमें उसका कोई दोष नहीं है, है ना। तो आइसोलेशन आप फील करने लगते हो। साथ-साथ आपको चेंज पसंद नहीं है, आपको एकदम से ट्रांसफॉर्मेशन पसंद नहीं है। वी आर द वर्ल्ड, हालांकि आप सबको अपना समझते हो, आप सबको अपना मानते हो, उनकी हेल्प भी करते हो, उनको जो है मदद भी करते हो, आप सबको एक फैमिली की तरह मानते हो, क्योंकि जिसका साफ दिल होता है ना वो उसको सब अच्छे लगते हैं। मुंह पे वो इंसान बोल देता है लेकिन उसके मन बहुत साफ होता है, निष्कपट भाव। तो आप हमेशा लोगों को अपना मानते हो, लेकिन अगर आप कुछ सही बात बोल देते हो, अगर आप सत्य बात कोई बात कर देते हो या कोई बात स्पष्ट बोल देते हो, मन में नहीं रखते हो, इसी कारण से आप लोगों की आंखों में खटकने लगते हो। उनको आपकी अच्छाइयाँ नहीं दिखती, उनको आपका सिर्फ और सिर्फ आपकी एक गलती दिखती है, आपका एक जो कह सकते हैं ट्रेड्स उनको दिखाई देता है। बट कभी उन्होंने अगर डीपली, अगर कोई इंसान अगर देखा जाए, अगर किसी इंसान को माइन्यूटली डीपली एनालाइज करा जाए तो उस इंसान का हम, अ, प्रकृति, उस इंसान का नेचर हम बहुत अच्छे से समझ सकते हैं, मोमेंट टू मोमेंट। इसलिए इंसान जो है बहुत, अ, फूक फूक के जो है आपसे, अ, जो है बात करता है, या कि ये कह सकते हैं फूक फूक के दोस्ती करता है, क्योंकि उसको ये लगता है आप ठीक नहीं हो। लेकिन अगर डीपली अगर आप जाओ, अगर किसी को बहुत करीब से देखना है, अगर आपको किसी को बहुत करीब से जानना है, उसके साथ कम से कम 3 दिन 5 दिन आप बिताओ, उसके साथ समय व्यतीत करोगे तो आपको उस इंसान का नेचर पता लग जाएगा और उसकी वजह भी पता लग जाएगी कि वो इंसान ऐसा क्यों है। तो हालांकि आप गलत नहीं हो, आप बहुत सही हो। ऐसे इंसान बहुत सही होते हैं, वो किसी के लिए कपट का भाव नहीं रखते, वो निष्कपट होते हैं, वो किसी के लिए कॉन्स्पिरेसी क्रिएट नहीं करते, वो किसी को पीठ पीछे वार नहीं करते, जो कुछ कहना है सामने कहते हैं, सामने ही अटैक करते हैं।
पर लोग जो है ऐसे लोगों को जो है बुरा मानते हैं, है ना। ड्रीम्स, ड्रीम का कार्ड है, है ना। हो सकता है आपको ड्रीम्स बहुत आते हों, आपको ड्रीम्स में बहुत सारी चीज़ें जो हैं कुछ पता लग जाती हूँ, तो लोग जो है इस कारण से भी आप लोगों की Ankhon में खटकने लगते हो, यही एक मेन वजह है। तो ये थी रीडिंग। आई होप ये रीडिंग आपको पसंद आई हो। पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट जरूर कीजिए। Thank you so much for watching my video. हर हर महादेव, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, ओम साई राम, जय माता दी, राधे राधे।